Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास में। My dear friends, ये होगी आपकी सिक्स्थ ऑफ OCTOBER की CURRENT AFFAIRS की क्लास एंड एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आज रात नौ बजे लाइव होगा बाय मी, हम मिलेंगे एक लाइव सेशन में, तो जो भी बच्चा जुड़ना चाहते हैं। एंड टॉपिक होगा KVS PRT की तैयारी प्लस हमारा जो कोर्स है वो, ठीक है। तो जो भी इंटरेस्टेड हैं, जुड़ना चाहते हैं, जिन्होंने अभी तक कोर्स में एनरोल नहीं किया है, जो कोर्स में एनरोल कर चुके हैं, वो सभी आज रात नौ बजे लाइव सेशन में जुड़ सकते हैं। बात हमारी KVS PRT को लेके होगी, ठीक है। तो चलिए आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में चार सौ छक्के मारने वाले भारत के पहले खिलाड़ी एवं दुनिया के सातवें खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? Who among the following has become the first player of India as the seventh batsman in the world to hit four hundred sixes in T twenty cricket? ये स्टार क्वेश्चन है। स्टार क्वेश्चन क्यों है? भारत की तरफ से कोई चीज पहली बार हुई है। एंड मैं हमेशा कहता हूं कि जब भी कोई फर्स्ट होता है किसी भी चीज का, एक्स वाई जेड, वो कोई भी चीज है, वो अपने आप में स्टार क्वेश्चन होता है। और ये है जी आपके रोहित शर्मा, इंडिया की तरफ से टी ट्वेंटी क्रिकेट में चार सौ छक्के मारने वाले खिलाड़ी हैं रोहित शर्मा। रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में चार सौ छक्के लगाए और ये कमाल करने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बनने का गौरव हासिल करते हुए इतिहास रच दिया है। रोहित शर्मा ने अपने टी ट्वेंटी क्रिकेट करियर के तीन सौ पचपनवें मैच में यह उपलब्धि हासिल की और चार सौ छक्के पूरे किए। वहीं टी ट्वेंटी क्रिकेट में वे चार सौ छक्के का आंकड़ा छूने वाले दुनिया के सातवें बल्लेबाज बन गए हैं। <coughs> टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने का मा-, के मामले में पहला नंबर क्रिस गेल का है, जिनके नाम अब तक कुल एक हजार बयालीस छक्के दर्ज है। तो वहीं सेवन फिफ्टी एट छक्कों के साथ किरण पोलार्ड दूसरे और आंद्रे रसल पाँच सौ दस छक्कों के साथ तीसरे स्थान पर है। यानी कि टॉप थ्री जो है वो वेस्ट इंडीज के हैं। एंड वेस्ट इंडीज तो छोड़ो भाई, यहाँ हम बात कर रहे हैं इंडिया की तरफ से सबसे ज्यादा छक्के चार सौ लगाए हैं किसी ने, और अकेले क्रिस गेल ने एक हजार बयालीस छक्के लगाए हैं, ठीक है। तो अपने को सिर्फ इंडिया का याद रखना है। रोहित शर्मा इंडिया की तरफ से पहले बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में चार सौ छक्के लगाए हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय निगम दैट्स मीन आईएफसी ने हाल ही में किसको भारत में अपना नया प्रमुख नियुक्त करने की घोषणा की है? The International Finance Corporation recently announced who has been appointed as its new head in India. ये भी स्टार क्वेश्चन और ये होंगे आपके वेंडी वर्नर, ठीक है। वेंडी वर्नर जो है आपके इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन के नए हेड होंगे इंडिया में। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय निगम ने हाल ही में वेंडी वर्नर को भारत में अपना नया प्रमुख नियुक्त करने की घोषणा की है। वेंडी इस पद पर जून जांग की जगह लेंगे, जो आईएफसी के साथ लंबे करियर के बाद हाल ही में रिटायर हुए हैं। वेंडी ने नई दिल्ली स्थित कार्यकाल से भारत के पोर्टफोलियो के विकास और विविधीकरण पर ध्यान देगी, जिससे इस क्षेत्र में आईएफसी के प्रभाव को बढ़ावा मिल सके। सिंपल सा याद रखना है, मैं हमेशा कहता हूँ ज़्यादा एक्सप्लेनेशन में नहीं पढ़ना है। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय निगम के नए प्रमुख भारत के लिए होंगे आपके वेंडी वर्नर। और इंग्लिश में बात करें तो इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन के new head in India is Wendy Warner. Question number next, question number three, दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला पहला राज्य निम्न में से कौन सा बन गया है? Which of the following has become the first state to start organized cultivation of cinnamon? ठीक है, दालचीनी जिसे कहते हैं। तो भाई ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि पहला, मैं हमेशा बोलता हूं कि पहला तो हमेशा स्टार क्वेश्चन होता है, और ये जी हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश याद रखना है आपको, दालचीनी की संगठित ऑर्गेनाइज्ड कल्टीवेशन, संगठित खेती करने वाला पहला राज्य भारत का। C I S, C S I R के institute of Himalayan bio resource technology ने हिमाचल प्रदेश में पायलट आधार पर दालचीनी की खेती शुरू की है। असली दालचीनी मुख्य रूप से श्रीलंका में उगाया जाता है, जबकि छोटे उत्पाद देशों में सेल्स, मेडागास्कर और भारत शामिल हैं। भारत सालाना पैंतालीस हजार तीन सौ अट्ठारह टन दालचीनी का आयात चीन, श्रीलंका, वियतनाम, इंडोनेशिया और नेपाल से करता है। दालचीनी की खेती के साथ हिमाचल प्रदेश भारत का पहला राज्य बन गया है जिसने दालचीनी की संगठित खेती की है। ठीक है जी, हिमाचल प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। भारतीय जीवन बीमा निगम एल आई सी सबने सुना होगा, ये आज का हमारा सुपरस्टार क्वेश्चन है। ठीक है जी, ये आज का हमारा सुपरस्टार क्वेश्चन, चारों क्वेश्चन एक से बढ़ के एक थे, लेकिन ये सुपरस्टार क्वेश्चन है। एल आई सी के परमानेंट निदेशक के रूप में निम्न में से किसने कार्यभार संभाला है? Who among the following has taken over the managing director of Life Insurance Corporation of India LIC? और ये हैं जी आपके बीसी पटनायक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है, super important question of today. BC Patnaik. BC Patnaik ने भारतीय जीवन बीमा निगम के प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है। उन्हें 5 जुलाई 2021 को भारत सरकार की अधिसूचना द्वारा प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया था। एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार संभालने से पहले पटनायक बीमा लोकपाल परिषद मुंबई के महासचिव थे। वे मार्च 1986 में एलआईसी ऑफ इंडिया में प्रत्यक्ष भर्ती अधिकारी के रूप में शामिल हुए थे और अब उन्हें प्रबंध निदेशक मैनेजिंग डायरेक्टर, जिसको एमडी बोलते हैं, MD of LIC is BC Patnaik. Okay ji, next question, question number five.
निम्न किस राज्य सरकार द्वारा राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय योगदान हेतु लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई पुरस्कार प्रदान किया जाता है? Star question again, which state government has given the popular Gopinath Bordoloi award for national integration and national contribution? और ये है जी आसाम में, ठीक है, ये आसाम में दिया जाता है अवार्ड। फिर से बता दूं कौन सा अवार्ड है, गोपीनाथ बोरदोलोई पुरस्कार। कहाँ दिया जाता है? आसाम में दिया जाता है। आसाम सरकार द्वारा राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय योगदान हेतु लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई पुरस्कार प्रदान किया जाता है। लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई पुरस्कार राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय योगदान के लिए असम सरकार का स्वच्छ नागरिक पुरस्कार है। जैसे कि भारत का आपका भारत रत्न हो गया, इसी तरीके से आसाम का जो है गोपीनाथ बोरदोलोई एक स्वतंत्र सेनानी, स्वतंत्रता के बाद असम के पहले मुख्यमंत्री और भारत रत्न से सम्मानित थे, ठीक है, जिनके नाम पे रखा गया है ना, इन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है और ये स्वतंत्रता के बाद असम के पहले मुख्यमंत्री भी रहे हैं गोपीनाथ बोरदोलोई। इस वर्ष का पुरस्कार उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा प्रदान किया गया है, ठीक है जी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाल ही में किस मंत्रालय ने ड्रोन आधारित vaccine delivery model drone response and outreach in north east I drone नाम से लॉन्च किया है? Which ministry has recently launched a drone-based vaccine delivery model named Drone Response and Outreach in Northeast I Drone? और ये है जी आपके स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, ministry of health and family welfare. देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि किस मिनिस्ट्री ने किया है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि ड्रोन से वैक्सीन डिलीवरी मॉडल जो है वो कहाँ पे किया गया है, जो है वो नॉर्थ ईस्ट में लॉन्च किया गया है। पहली चीज उसका नाम क्या है, आई ड्रोन रखा गया है या drone response and outreach in north east. तो ये याद रखना है आपको कि जो ड्रोन के द्वारा वैक्सीन डिलीवर की जाएंगी वो कहाँ पे, एक तो नॉर्थ ईस्ट में की जाएंगी और उसका पूरा नाम क्या है, ड्रोन रिस्पॉन्स एंड आउटरीच, और उसका शॉर्ट फॉर्म में आई ड्रोन नाम रखा गया है। ये सारे अपने नोट्स में लिख लेना जैसे मैंने बताया है। हाल ही में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने ड्रोन आधारित vaccine delivery model drone response and outreach in north east I drone नाम से लॉन्च किया है। भारतीय आरोग्य विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने यह सुनिश्चित करने के लिए एक मॉडल तैयार किया कि जीवन रक्षक टीके सभी तक पहुंचे। इसे भारत के कठिन और दुर्गम इलाकों में वैक्सीन वितरण की सुविधाओं के लिए डिजाइन किया गया है। वर्तमान में ड्रोन आधारित वितरण परियोजना को मणिपुर और नागालैंड के साथ साथ अंडमान निकोबार द्वीप समूह केंद्र शासित प्रदेश में कार्यान्वयन की अनुमति दी गई है। तो सिंपल सा याद रखना है, ड्रोन द्वारा जो वैक्सीनेशन डिलीवरी है उसका नाम है आई ड्रोन, या आप कह सकते हैं drone response and outreach in north east. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन।
इंडोनेशिया के निम्न में से किस द्वीप में दुनिया का सबसे बड़ा सोलर फ्लोटिंग फॉर्म पानी में तैरता हुआ बनाने का काम सिंगापुर की सनशिप ग्रुप कंपनी को दिया गया है? In which of the following island of Indonesia the work of building the world's largest solar floating farm floating in water has been given to the Sunship Group Company of Singapore. और ये जी बॉटम द्वीप, ठीक है, बॉटम आइलैंड जो है, बॉटम द्वीप, वहां पर ये काम जो है करने को दिया गया है। इंडोनेशिया के बॉटम द्वीप में दुनिया का सबसे बड़ा सोलर फ्लोटिंग फॉर्म पानी में तैरता हुआ बनाने का काम सिंगापुर की सनशाइन कंपनी को दिया गया है। सनशिप, सॉरी, सनशिप कंपनी को दिया गया है। सनशिप ग्रुप का यह फ्लोटिंग सोलर फॉर्म इंडोनेशिया के बॉटम द्वीप में जलाशय पर लगभग 1600 हेक्टेयर में फैला होगा। यह दुनिया का सबसे बड़ा सोलर फ्लोटिंग फॉर्म होगा। एक जलाशय पर इस सोलर फॉर्म को स्थापित करने से वाष्पीकरण को कम करने का एक अतिरिक्त लाभ भी मिलेगा। इसके साथ ही पानी की निकटता भी इस सोलर फोम को कम तापमान पर संचालित करने में मदद करेगी। सिंपल सा याद रखना है, इंडोनेशिया का कौन सा द्वीप है जहां पे दुनिया का सबसे बड़ा सोलर फ्लोटिंग फोम बनाया जा रहा है? सिंगापुर की सनशिप कंपनी द्वारा। यह है आपका बॉटम द्वीप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो का महानिदेशक निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? अगेन स्टार क्वेश्चन आ गया आपका। Who among the following has been appointed as the director general of the Bureau of Civil Aviation Security? और ये आपके नासिर कमल, ठीक है, नासिर कमल को Bureau of Civil Aviation Security का डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी नासिर कमल को नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। वह उत्तर प्रदेश कैडर के 1986 बैच के भारतीय पुलिस सेवा यानी कि आईपीएस अधिकारी हैं। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने नासिर कमल को नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो में महानिदेशक के पद पर नियुक्त नियुक्ति को 31 जुलाई 2022 को उनकी रिटायरमेंट तक के कार्यकाल के लिए मंजूरी दी है, ठीक है। तो याद रखना है नासिर कमल अपनी जो नियुक्ति आप लिखते हैं जहां पे Bureau of Civil Aviation Security के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। Question number next, question number nine is very easy. Kargil Vijay Diwas निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? Kargil Vijay Diwas is celebrated on which of the following day? सबको पता होना चाहिए, this is twenty six of July. Kargil Vijay Diwas जो 1999 में हमारी आ, आ, कारगिल वॉर हुई थी पाकिस्तान की, लास्ट हमने 26 जुलाई को सारे जितने भी पॉइंट्स कैप्चर किए थे पाकिस्तान ने, वो अपने वापस हासिल कर लिए थे। कारगिल विजय दिवस भारत में प्रत्येक साल 26 जुलाई के दिन मनाया जाता है। यह दिन कारगिल संघर्ष में शहीद हुए सैनिकों को पूरे देश में श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। सारा देश इस दिवस पर युद्ध में जान न्यौछावर करने वाले शहीदों को याद करता है। कारगिल युद्ध के दौरान शहीद हुए उन सैकड़ों सैनिकों को याद किया जाता है जिनकी बदौलत हमारी सीमा और देश की सुरक्षा हो सकी थी। 26 जुलाई, ठीक है जी, सबको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, आपको general day to day life में भी ये चीज़ें पता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर टेंथ, आज का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में यूनेस्को ने तेलंगाना के किस मंदिर को विश्व धरोहर में शामिल किया है? Which temple of Telangana has been included in the world heritage by UNESCO recently? और ये है आपका रामप्पा टेम्पल। रामप्पा मंदिर को जो है यूनेस्को ने अपनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया है। तेलंगाना स्थित काकतीय रुद्रेश्वर रामप्पा मंदिर को यूनेस्को ने 25 जुलाई 2021 को विश्व धरोहर में शामिल कर लिया है। प्रतिष्ठित रामप्पा मंदिर महान काकतीय वंश के उत्कृष्ट शिल्प कौशल को प्रदर्शित करता है। वारंगल में स्थित यह शिव मंदिर इकलौता ऐसा मंदिर है जिसके नाम इसके शिल्पकार रामप्पा के नाम पर रखा गया। इतिहास के अनुसार काकतीय वंश के राजा ने इस मंदिर का निर्माण तेरहवीं सदी में करवाया था। तो ये जो है आपका यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहर यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज जो उनकी साइट होती है उसमें ऐड किया है। So these are the top ten questions. I hope you like it. भाई नोट्स जरूर बनाते रहो अपने अपने जो भी आप, अ, ये रखते हो। और आज रात को मिलते हैं लाइव नौ बजे, ठीक है, सभी तैयार रहना। अब, अ, साढ़े नौ बजे आपकी सत्यम सर की क्लास होगी, उसको लीजिए। Bye everyone, take care.